ओम शांति। अव्यक्त मुरली है, डिवाइस है उन्नीस तीन छियासी। मुरली का सार है, अमृत वेला श्रेष्ठ प्राप्तियों की वेला। तो बाबा ने क्या देखा? बाबा रूहानी बागवान अपने रूहानी रोज़ फ्लावर्स का बगीचा देख रहे हैं। ऐसा रूहानी गुलाब का बगीचा अब इस संगम युग पर ही बाप दादा के द्वारा बनता है। बाप दादा हर एक रूहानी गुलाब के फूल की रूहानियत की खुशबू और रूहानियत के खिले हुए पुष्पों की रौनक को देख रहे हैं। खुशबूदार तो सभी हैं, लेकिन किसकी खुशबू सदा काल रहने वाली है और किसी की थोड़े समय के लिए रहती है। कोई गुलाब सदा खिला हुआ है और कोई कभी खिला है, कभी थोड़ी सी धूप आ गई तो उस मौसम के हिसाब से मुरझा भी जाते हैं, लेकिन है फिर भी रूहानी बागवान के बगीचे के रूहानी गुलाब। कोई कोई रूहानी गुलाब में ज्ञान की खुशबू विशेष है, कोई में याद की खुशबू विशेष है, तो कोई में धारणा की खुशबू, कोई में सेवा की खुशबू, कोई कोई ऐसे भी हैं जो सर्व खुशबू से संपन्न है। तो बगीचे में सबसे पहले नज़र किसके ऊपर जाएगी? जिसकी दूर से ही खुशबू आकर्षित करेगी, उस तरफ ही सबकी नज़र पहले जाती है। तो रूहानी बागवान सदैव सभी रूहानी गुलाबों के पुष्पों को देखते हैं, सो भी नंबरवार। प्यार भी सभी से है, क्योंकि हर एक गुलाब पुष्प के अंदर बागवान बच्चों के प्रति अति प्यार है। मालिक से पुष्पों का प्यार है ना। बाबा क्या क्या रोज अमृत वेले बाप दादा स्नेह और शक्ति की विशेष पालना से सभी रूहानी गुलाब के पुष्पों से मिलन मनाते हैं। अमृत वेला विशेष प्रभु पालना की वेला है। अमृत वेले विशेष परमात्मा मिलन की वेला होती है। रूहानी रूह रिहान करने की वेला है। अमृत वेले भोले भंडारी के वरदानों के खजाने से सहज वरदान प्राप्त होने की ये वेला है। जो गायन भी है मन इच्छित फल प्राप्त करना, ये इस समय अमृत वेले के समय का ही गायन है। बिना मेहनत के खुले खजाने प्राप्त करने की वे वेला है। ऐसे सुहावने समय को अनुभव से जानते हो ना।
अनुभवी ही जाने इस श्रेष्ठ सुख को और श्रेष्ठ प्राप्तियों को। तो बाप दादा सभी रूहानी गुलाब को देख देख कर हर्षित हो रहे हैं। बाप दादा भी कहते हैं, वाह मेरे रूहानी गुलाब। आप वाह वाह के गीत गाते हैं तो बाप दादा भी आपके गीत गाते हैं। मुरलियाँ तो बहुत सुनी, सुन सुनकर संपन्न बन गए हो। अभी महादानी बन बांटने के प्लान बना रहे हो। ये उमंग बहुत अच्छा है। आज यूके अर्थात ओके रहने वालों का टर्न है। डबल विदेशियों का एक शब्द सुनकर के बाप दादा सदा मुस्कुराते रहते हैं। कौन सा? हाँ, हमेशा वो क्या कहते हैं, थैंक यू थैंक यू करते हुए बाबा को याद करते रहते हैं, क्योंकि सबसे पहले शुक्रिया दिल से बाबा का मानते हैं। तो जब किसी को भी थैंक यू करते हैं तो पहले बाबा याद आएगा ना। ब्राह्मण जीवन में पहला शुक्रिया स्वतः बाबा के प्रति निकलता है। उठते बैठते अनेक बार थैंक यू थैंक यू कहते हो, ये भी एक विधि है बाबा को याद करने की। यूके वाले सर्व भिन्न भिन्न हद की शक्तियाँ वा, वालों को मिलाने के निमित्त बने होना। अनेक प्रकार के नॉलेज की शक्तियाँ हैं। भिन्न भिन्न शक्ति वाले, भिन्न भिन्न वर्ग वाले, भिन्न भिन्न धर्म वाले, भाषा वाले सभी को मिलाकर एक ही ब्राह्मण वर्ण में लाना, ब्राह्मण धर्म में ब्राह्मण भाषा में आना है। ब्राह्मणों की भाषा भी अपनी है, जो नए समझ भी नहीं सकते वे क्या बोलते हैं। तो ब्राह्मणों की भाषा ब्राह्मणों की डिक्शनरी ही अपनी है। तो यूके वाले सभी को एक बनाने में बिजी रहते हो ना। संख्या तो बहुत अच्छी है और स्नेह भी बहुत अच्छा है। हर एक स्थान की अपनी अपनी विशेषता तो है ही, लेकिन आज बाबा यूके का सुना रहे थे। यज्ञ स्नेही, यज्ञ सहयोगी, ये विशेषता अच्छी दिखाई देती है ना। हर कदम पर पहले यज्ञ अर्थात मधुबन का हिस्सा निकालने में अच्छे नंबर में जा रहे हैं। पहले क्या करते हैं, बाबा के प्रति कुछ भी सबसे पहले जो भी कमाई होती है वो बाबा के अर्थ पहले निकालते हैं। तो बाबा ने कहा इसमें भी पहले नंबर में जा रहे हैं। डायरेक्ट मधुबन की याद एक स्पेशल लिफ्ट बन जाती है। हर कार्य में हर कदम में मधुबन अर्थात बाबा की याद है या बाबा की पढ़ाई है या बाबा का ब्रह्मा भोजन है या बाबा से मिलन है। मधुबन स्वतः ही बाबा की याद दिलाने वाला है। कहाँ भी रहते मधुबन की याद आना अर्थात विशेष स्नेह लिफ्ट बन जाना।
चढ़ने की मेहनत से छूट जाते हैं। सेकंड में स्विच ऑन किया और पहुँच गए। बाप दादा को और कोई भी हीरे मोती तो चाहिए ही नहीं। बाबा को स्नेह की छोटी वस्तु ही हीरे रतन है, इसलिए सुदामा के कच्चे चावलों को गाया जाता है। इसका भाव अर्थ यही है कि स्नेह की छोटी सी सुई में भी मधुबन याद आएगा, तो वह भी बहुत बड़ा अमूल्य रतन है, क्योंकि स्नेह का ही दाम होता है। वैल्यू स्नेह की है, चीज़ों की नहीं। अगर कोई वैसे ही भले कितना भी दे दे, लेकिन स्नेह नहीं है तो उसका जमा नहीं होता है। और स्नेह से थोड़ा भी जमा करेंगे तो पदम जमा हो जाएंगे। तो बाबा को तो स्नेह पसंद है। तो यूके की, यूके वालों की विशेषता यज्ञ स्नेही, यज्ञ सहयोगी आदि से ही रही है। यही सहज योग भी है। सहज योग सहज योग है। सहयोग का संकल्प आने से बाबा की याद तो स्वतः ही रहती है। हाँ, जब हमें कुछ बाबा की सेवा में सहयोग करने का मन करता है और तो बाबा ने कहा तो बाबा की याद तो उसमें रहती ही है। तो सहयोगी सहजयोगी स्वतः ही बन जाते हैं। योग तो बाबा से होता है, मधुबन अर्थात बाप दादा से। तो सहयोगी बनने वाले भी सहज योग की सब्जेक्ट में अच्छे नंबर ले लेते हैं। दिल का सहयोग बाबा को भी प्रिय है, इसलिए यहाँ यादगार भी दिलवाला मंदिर बनाया है। तो दिल वाला बाबा को दिल का स्नेह, दिल का सहयोग ही प्रिय है। छोटी दिल वाले छोटा सौदा करके खुश हो जाते हैं और बड़ी दिल वाले बेहद का सौदा करते हैं। फाउंडेशन तो बड़ी दिल है तो विस्तार भी बड़ा हो रहा है। जैसे कई जगह पर वृक्ष देखे होंगे तो वृक्ष की शाखाएं भी तना बन जाती हैं। तो यूके के फाउंडेशन से तना निकला, शाखाएं निकली, अब ये शाखाएं भी तना बन गई। उस तना से शाखाएं निकल रही हैं। एक तना भी शाखाएं, एक तना की शाखाएं भी अच्छी तरह से वृद्धि को पा रही हैं, क्योंकि फाउंडेशन हमारा स्नेह और सहयोग के पानी से मजदूर मजबूत है, इसलिए विस्तार भी अच्छा है और फल भी बहुत अच्छा है। अच्छा, ओम शांति।